Welcome to the Prayagraj institute. एक महत्वपूर्ण वीडियो की श्रृंखला में हम आज मध्य प्रदेश में जो शख्सियत या ये कहें जो व्यक्तित्व या कुछ भी पार्क हो या कोई खेल से संबंधित स्टेडियम हो, तो कौन मध्य प्रदेश में प्रथम रहा है, ठीक, हम उसकी बात करेंगे। तो इसी क्रम में हमारे सामने जो ये जो पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो यहाँ आपके सामने जो उत्तर है वो है डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया। ये है पहला प्रश्न। तो अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल का नाम बताइए, तो उनका नाम था डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया। अब देखते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न हमारे सामने ये है कि मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? ध्यान से देखिए, पहले प्रश्न में ये था कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे और ये प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे। तो इसका सही उत्तर है पंडित रविशंकर शुक्ल। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? देखिए यहाँ पे पूछा जा रहा है कि प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी। देखिए इसको, तो यहाँ पे जो प्रश्न है प्रथम महिला राज्यपाल को लेके, तो इसका सही उत्तर है सुश्री सरला ग्रेवाल। क्या? सुश्री सरला ग्रेवाल जो हैं वो मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की। नेक्स्ट प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? क्या? मध्य प्रदेश के प्रथम न्यायाधीश। इस प्रश्न का सही उत्तर है मोहम्मद हिदायतुल्ला। ठीक है, और मोहम्मद हिदायतुल्ला जो है वो भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी, मतलब सुप्रीम कोर्ट के ये मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं। ठीक है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी रह चुके हैं मोहम्मद हिदायतुल्ला, और मध्य प्रदेश के प्रथम न्यायाधीश भी। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश के प्रथम, ध्यान दीजिए, प्रथम गैर कांग्रेसी, ठीक है, गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन थे? इस प्रश्न का सही उत्तर है कैलाश जोशी। ठीक है, कैलाश जोशी जो हैं वो मध्य प्रदेश के नॉन कांग्रेसी, गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री थे। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री, ध्यान दीजिए, प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन है? इसका सही उत्तर है सुश्री उमा भारती। कौन? उमा भारती। नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश की प्रथम महिला न्यायाधीश, देखिए यहाँ पे जो है क्वेश्चन ट्विस्ट होते चले जा रहे हैं। पहले आपसे पूछा गया था कि मध्य प्रदेश के प्रथम न्यायाधीश कौन थे, अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी। ठीक है, इस प्रश्न का सही उत्तर है श्रीमती सरोजनी सक्सेना। इनका नाम जरूर याद रखिएगा। ठीक है, श्रीमती सरोजनी सक्सेना। नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? ध्यान से देखिए इस प्रश्न को, मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो ये हैं कुंजीलाल दुबे। कुंजीलाल दुबे जी मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष थे। ठीक है, अब नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? ठीक है, तो प्रथम मुख्य सचिव में नाम आएगा एच एस कामत। कौन? एच एस कामत जो है वो मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव, फर्स्ट चीफ सेक्रेटरी। नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्य सचिव। देखिए पहले प्रश्न क्या था कि मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे, और यहाँ पे प्रश्न आ गया कि प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन थी। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है निर्मला बुच। कौन? निर्मला बुच जो है वो मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्य सचिव। नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष, ये प्रश्न भी पूछा जा रहा है। ठीक है, पहले स्लाइड में ये प्रश्न था आपसे कि मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे। ठीक है, अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन थे। इस प्रश्न का सही उत्तर है विष्णु विनायक सरवटे। कौन? विष्णु विनायक सरवटे जी का नाम याद रखिएगा, मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा के उपाध्यक्ष। नेक्स्ट प्रश्न, <clears throat> मध्य प्रदेश में कौन प्रथम विपक्ष के नेता? तो यहाँ पे विष्णुनाथ तामस्कर का नाम याद रखिएगा। ठीक है, मध्य प्रदेश में प्रथम विपक्ष के नेता कौन? विष्णुनाथ तामस्कर। नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश की प्रथम महिला विपक्ष नेता कौन? ये भी प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट में रखिए। ठीक है, प्रश्न ये है कि प्रथम, प्रथम महिला विपक्ष नेता बताना है, मध्य प्रदेश की प्रथम महिला विपक्ष नेता कौन थी? इस प्रश्न का सही उत्तर है जमुना देवी। जमुना देवी जी का नाम याद रखिएगा। ठीक है, अब बात करेंगे नेक्स्ट प्रश्न की। मध्य प्रदेश में प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? ठीक है, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर की बात की जा रही है पहले। ठीक है, तो प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? सही उत्तर है एन बी लोहानी।
एनबी लोहानी जो हैं वो मध्य प्रदेश में प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त थे। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य वित्त आयोग अध्यक्ष कौन है? तो मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष शीतला सहाय। कौन? शीतला सहाय। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य सूचना, देखिए ये सब क्रम से है, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखना है। मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य सूचना आयुक्त, ठीक है, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर की बात की जा रही है पहले, तो टी एन श्रीवास्तव जी का नाम याद रखिएगा। टी एन श्रीवास्तव प्रथम राज्य सूचना आयुक्त थे। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिरीक्षक की बात की जा रही है, पुलिस महानिरीक्षक, तो इसका सही उत्तर है बीजी घाटे, ठीक है, बीजी घाटे। नेक्स्ट, यहाँ प्रश्न आपके सामने यह है कि मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिदेशक, इससे पहले जो प्रश्न था वो प्रथम महानिरीक्षक की बात की जाती है, यहाँ पे प्रथम पुलिस महानिदेशक पूछा जा रहा है आपसे, इसका नाम है वीपी दुबे। कौन? VP Dubey ji. Next, next प्रश्न ये है आपके सामने कि मध्य प्रदेश के प्रथम महाअधिवक्ता कौन थे? ठीक है, एडवोकेट जनरल की बात की जा रही है, ठीक है, प्रथम मध्य प्रदेश के प्रथम महाधिवक्ता कौन थे? ठीक है, तो यहाँ पे सही उत्तर है श्री एम अधिकारी। ठीक है, तो प्रथम महाधिवक्ता कौन? श्री एम अधिकारी। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन है? ठीक है, प्रथम लोकायुक्त कौन है? तो इसका सही उत्तर है पीवी दीक्षित। इनका नाम पूछा गया है कई बार कंपटीशन में, ठीक है, तो पीवी से रिलेटेड जो भी एग्जाम है उनमें ये प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है, कि मध्य प्रदेश में प्रथम कौन क्या है। ठीक है, तो मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन है? पीवी दीक्षित। तो आगे हम लोग बात करेंगे कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य योजना मंडल अध्यक्ष कौन? राज्य योजना मंडल अध्यक्ष कौन? इसका सही उत्तर है प्रकाश चंद्र सेठी। कौन? प्रकाश चंद्र सेठी। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न हमारे सामने यह है कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी की बात पूछी जा रही है। किसकी? आईपीएस। ठीक है, आईपीएस का full form Indian police service. तो प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी में नाम आता है कुमारी आशा गोपाल का। किसका? कुमारी आशा गोपाल। <clears throat> नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश के प्रथम लोक सेवा आयोग, ठीक है, प्रथम लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? यहाँ पे जो है एमपी पीएससी की बात की जा रही है, ठीक है, एमपी पीएससी के प्रथम चेयरमैन की बात की जा रही है, अध्यक्ष की बात की जा रही है। तो इनका नाम याद रखिएगा श्री डी वी रेगे। कौन? श्री डी वी रेगे जी जो हैं वो मध्य प्रदेश के प्रथम लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष थे। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट प्रश्न की। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला फाइटर पायलट का नाम बताना है, ठीक है, मध्य प्रदेश की प्रथम महिला फाइटर पायलट कौन है? तो ये नाम है अवनी चतुर्वेदी। कौन?
अवनी चतुर्वेदी जो हैं वो प्रथम महिला फाइटर पायलट थी मध्य प्रदेश की। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न ये है हमारे सामने कि मध्य प्रदेश के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? ठीक है, तो इसका सही उत्तर है कैलाश सत्यार्थी। अब यहाँ पे मैं आपसे प्रश्न यह पूछना चाह रहा कि आप ये बताइए कि <clears throat> नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी के साथ में एक शख्स को और जो है नोबेल प्राइज दिया गया था शांति का, इन्हीं के साथ, उनका नाम आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की। मध्य प्रदेश का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? ठीक है, नेशनल पार्क की बात की जाए, पहले नेशनल पार्क की बात की जा रही है। इसका सही उत्तर है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, Kanha Kisli national park. Next, Madhya Pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है? मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे याद रखिएगा डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, जो कि सागर जिले में है। कौन? डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, सागर। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का प्रथम सौर ऊर्जा ग्राम कौन सा है? ठीक है, मध्य प्रदेश का पहला सौर ऊर्जा ग्राम, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है कस्तूरबा ग्राम, जो कि इंदौर शहर में। ठीक है, तो इंदौर जिले के कस्तूरबा ग्राम जो है वो मध्य प्रदेश का पहला सौर ऊर्जा ग्राम है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का प्रथम ग्राम न्यायालय कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश का पहला ग्राम न्यायालय कहाँ स्थित है? ये बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न हैं, इनको आप अपने मेमोरी में जरूर रखिएगा, जरूर याद रखें इसको। ठीक है, बैरसिया, बैरसिया भोपाल में। ठीक है, बैरसिया जो है वो भोपाल जिले में है। यह मध्य प्रदेश का पहला ग्राम न्यायालय है। नेक्स्ट प्रश्न की हम बात करते हैं। प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त करने वाला विश्वविद्यालय कौन सा है? ठीक है, यहाँ पे सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बात की जा रही है। ठीक है, केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त करने वाला विश्वविद्यालय कौन सा है? पहला विश्वविद्यालय, तो ये है <clears throat> सागर विश्वविद्यालय। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन सा है? तो ये है इंदौर। ठीक है, मध्य प्रदेश का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न ये है हमारे सामने कि मध्य प्रदेश का प्रथम आपदा प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? प्रश्न क्या है? मध्य प्रदेश का पहला आपदा प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खास तौर से अभी जो आपके एग्जाम होने जा रहे हैं, तो ये याद रखिएगा ये भोपाल में है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आपको मिलेगा मध्य प्रदेश का पहला आपदा प्रबंधन संस्थान। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न हमारे सामने यह है कि मध्य प्रदेश का प्रथम विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ स्थित है? ठीक है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन की बात की जा रही है, तो मध्य प्रदेश का प्रथम विशेष आर्थिक क्षेत्र है पीतमपुर। ठीक है, कहाँ? पीतमपुर। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? क्या मध्य प्रदेश का पहला फॉसिल्स नेशनल पार्क पूछा जा रहा है आपसे, तो ये है डिंडोरी। ठीक है, डिंडोरी में है। ठीक है, Ghughua national park. Next, next प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ स्थित है? ठीक है, पहला बायोस्फीयर रिजर्व, तो पहला बायोस्फीयर रिजर्व है वो पंचमढ़ी में। ठीक है, पंचमढ़ी। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का प्रथम टाइगर प्रोजेक्ट कौन सा है? मध्य प्रदेश का पहला टाइगर प्रोजेक्ट, तो मध्य प्रदेश का पहला टाइगर प्रोजेक्ट है कान्हा किसली नेशनल पार्क। ठीक है, कान्हा किसली। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का पहला आकाशवाणी केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? यह है इंदौर। इंदौर शहर में सबसे पहला मध्य प्रदेश का आकाशवाणी केंद्र स्थापित किया गया। नेक्स्ट प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का पहला परमाणु बिजली घर कौन सा है? ठीक है, पहला एटॉमिक पावर हाउस की बात की जा रही है, परमाणु बिजली घर की बात की जा रही है, तो इसका सही है चुटका गांव, जो कि मंडला जिले में है। कहाँ? मंडला जिले में है चुटका गांव। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का प्रथम पर्यटन नगर कौन सा है? पहला पर्यटन नगर की बात की जा रही है, यह है शिवपुरी। ठीक है, तो शिवपुरी का नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है? क्या प्रथम समाचार पत्र कौन सा है मध्य प्रदेश का? तो ये है ग्वालियर अखबार। कौन सा? ग्वालियर अखबार। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का पहला प्रथम खेल विद्यालय कौन सा है? तो प्रथम खेल विद्यालय सीहोर में है। कहाँ पे है? सीहोर जिले में प्रथम खेल विद्यालय है। मध्य प्रदेश का पहला रेप्टाइल पार्क किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि पहले रेप्टाइल पार्क का नाम ए, मतलब कहाँ पे है, किस जिले में है? तो वो है पन्ना में। कहाँ पे है? पन्ना में। तो पन्ना का नाम याद रखिएगा रेप्टाइल पार्क के संदर्भ में। नेक्स्ट प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल रीवा जिले में। कहाँ? रीवा में। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश का प्रथम नगर निगम कौन सा है? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि मध्य प्रदेश का प्रथम नगर निगम कौन सा है? तो प्रथम नगर निगम के क्रम में याद रखिएगा जबलपुर का नाम। ठीक है, नेक्स्ट, मध्य प्रदेश की प्रथम नगर पालिका कौन सी है? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि प्रथम नगर पालिका कौन सी है, तो नगर पालिका के क्रम में याद रखिएगा दतिया। ठीक है, इससे पहले जो प्रश्न था वो नगर निगम की बात की जा रही थी और यहाँ पे प्रश्न है कि पहली नगर पालिका कौन सी है, तो नगर पालिका है दतिया। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का पहला किसान विद्यालय, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, पहला किसान विद्यालय कहाँ खोला गया है? तो इसका उत्तर है जबलपुर। जबलपुर में पहला जो है किसान विद्यालय खोला गया है। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश का पहला अंगूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? ठीक है, अंगूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित किया? तो इसका सही उत्तर है रतलाम। ठीक है, रतलाम। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न ये है कि मध्य प्रदेश की प्रथम डीएनए, ठीक है, डीएनए प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है सागर। सागर में मध्य प्रदेश की पहली डीएनए प्रयोगशाला, डीएनए लेबोरेटरी बनाई गई है। ठीक है, अच्छा, कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताइएगा डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश में पहला यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश में प्रथम यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय की बात की जा रही है, तो इसका सही उत्तर है बुरहानपुर। कहाँ? बुरहानपुर में प्रथम यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय स्थापित किया गया। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न हमारे सामने यह है कि मध्य प्रदेश का पहला शिल्प ग्राम कहाँ स्थित है? क्या पहला शिल्प ग्राम कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है छतरपुर। क्या? छतरपुर में पहला शिल्प ग्राम बनाया गया है। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश का पहला मदर मिल्क बैंक, ध्यान दीजिएगा, मदर मिल्क बैंक कहाँ स्थापित है? तो इसका सही उत्तर है होशंगाबाद का जिला अस्पताल। कहाँ? होशंगाबाद का जिला अस्पताल में मध्य प्रदेश का पहला मदर मिल्क बनाया गया है, मदर मिल्क बैंक बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न यह है कि मध्य प्रदेश की पहली खुली जेल कहाँ स्थित है? क्या पहली खुली जेल कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है अशोकनगर जिला में नवजीवन शिविर। ठीक है, तो ये अशोकनगर में है मध्य प्रदेश की पहली खुली जेल। अब नेक्स्ट प्रश्न, मध्य प्रदेश का प्रथम सर्प उद्यान कहाँ स्थापित किया गया है? ठीक है, मध्य प्रदेश का प्रथम सर्प उद्यान कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है भोपाल। ठीक है, तो सर्प उद्यान अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताइएगा भोपाल।
मध्य प्रदेश का, ध्यान दीजिए, मध्य प्रदेश का पहला पर्यावरण न्यायालय कहाँ स्थापित किया गया है? इन प्रश्नों के क्रम क्रम में ये प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसका जो है वो सही से नाम याद रखिएगा, ये है भोपाल में, ठीक है। तो मध्य प्रदेश का पहला पर्यावरण न्यायालय भोपाल में स्थापित किया गया है, ठीक है। ओके, मध्य प्रदेश का मध्य प्रदेश का प्रथम चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है? ठीक है, मध्य प्रदेश का पहला चिकित्सा महाविद्यालय, तो इसका सही उत्तर है ग्वालियर, ठीक। तो ये हमारे सामने कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न थे, इन प्रश्नों को जरूर आप याद रखें, ठीक। और ये प्रश्न जो है वो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।